स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। अक्सर हम देखते हैं कि कुछ यूट्यूबर्स जो होते हैं वो हमें अपने त्यौहार दिखाते हैं, अपने अपने धर्म में अलग अलग जो पर्व आते हैं उनमें जो अलग अलग रिचुअल्स करे जाते हैं उन्हें कैसे निभाना है ताकि एक पॉजिटिव इन्फ्लुएंस फैले। ऐसे ही एक यूट्यूबर है Sahiba, उनके ब्रदर भी यूट्यूबर हैं जिनका नाम है Janaab, और एक और यूट्यूबर उसी घर में है जिनका नाम है Madam. याद रखिएगा ये एक फिक्टिशियस कहानी है। ये तीन यूट्यूबर्स जो हैं वो एक कहानी का हिस्सा है। अगर ये कहानी किसी से मिलती जुलती हो then that is merely a coincidence. तो इस कहानी में ये जो यूट्यूबर्स हैं, ये जो व्लॉगर्स हैं, ये दिखाते हैं कि कैसे Ramadan जैसे मुबारक दिनों को, रोज़े के दिनों को जब रोज़े रखे जाते हैं। अच्छा, मैं पहले भी बता चुकी हूँ बहुत क्लियरली, अब भी वही चीज़ कहूँगी। मैं हिंदू हूँ तो हो सकता है मुझे कुछ चीज़ ना पता हो, और बहुत सारे मेरे ऐसे सब्सक्राइबर्स हैं जो कि मुस्लिम हैं, और वही मुस्लिम भाई बहन अक्सर मुझे बताते हैं कि Ramadan के दिनों में ये जो दिन चल रहे हैं मुबारक दिन जिसमें रोज़े रखे जाते हैं, उसमें जो कायदा होता है वो बिल्कुल वैसा नहीं होता जो ये व्लॉगर्स दिखा रहे हैं। Sahiba के व्लॉग में तो एक पैटर्न है कि पूरी रात सोना नहीं, सुबह खाना खा के उसके बाद सो जाना है, और उसके बाद जब उठना है तो अपना फ़ोटो शूट कराना है, उसके बाद बाहर से पिज़्ज़ा आना है, और उसके बाद पूरा दिन ऐसे ही निकल जाना है। कभी कभार ऑन एंड ऑफ Sahiba हमें ज़रूर इबादत का वो वक्त दिखाती है जिसमें वो कभी या तो नमाज़ पढ़ते हुए दिखती है या फिर कुरान शरीफ पढ़ते हुए भी दिखती है कभी कभार। दूसरी ओर जो इनके भाई हैं जिनका नाम है Janaab, वो भी बिल्कुल वैसा ही सिमिलर कल्चर दिखाते हैं। इनफैक्ट रोज़े से पहले की तैयारी भी सूटों से दिखाई, जबकि हर कोई मुझे ये बताता है कि कैसे पूरा घर अच्छे से साफ़ करना, डीप क्लीनिंग करवाना और पूरी तरीके से अपने घर को बिल्कुल डीप क्लीन कर लें ताकि एक इबादत का माहौल बने, जो हमें इनके व्लॉग्स में तो कम से कम देखने को नहीं मिलता। और सोने पे सुहागा है Madam, जो एक्सेसिवली सिर्फ और सिर्फ पूरे दिन दो तीन मील्स में नॉनवेज कंज्यूम करती रहती है। मतलब ऐसा नहीं है कि इस्लाम में नॉनवेज प्रोहिबिटेड है, बट एक एक्सटेंट होता है नॉन वेजिटेरियन फूड खाने का, और वो चीज़ Madam ने कभी फॉलो नहीं करी। मतलब एक तरफ वो चिकन पॉप्सिकल बना रही हैं, दूसरी तरफ रात को फिर से चिकन टिक्का मंगवा रही हैं। तो एज अ प्रेग्नेंट वुमेन इतना हैवी खाना शायद उनकी सेहत के लिए भी ठीक ना हो। किसी ने कहा भी था कि Ramadan में खाना सादा और स्वादिष्ट होना चाहिए, नॉनवेज होना ज़रूरी नहीं है। यही नहीं, मेरी एक सब्सक्राइबर है, वो रिसर्च कर रही है इस्लाम पे, और उन्होंने बताया कि कैसे Ramadan का पाक महीना सिर्फ और सिर्फ पेशेंस के बारे में होता है। रोज़े की नीयत से जब इंसान रोज़ा रखता है तो it is to gain purity, patience and also to always follow the path of Allah. यानी पूरे दिन इबादत करना और अच्छी अच्छी चीज़ें करना, बट यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मटीरियलिस्टिक लाइफ को प्रमोट किया जा रहा है। जैसे कि रोज़ कहीं ना कहीं घूमने जाना है, उसके अलावा रोज़ सूट की फ़ोटोग्राफी करनी है, नए नए सूट लेके आने हैं, ख़रीदने हैं। देखिए, और लोग भी व्लॉगर हैं। मैं आपको एक व्लॉगर का नाम बताती हूँ, खालिद अल अमेरी।
ये दुबई के व्लॉगर हैं और ये भी मुस्लिम हैं। देखिए, ये भी रेगुलर बेसिस पे व्लॉग्स डालते हैं, कॉमेडी बेस्ड, एंड अपने यूट्यूब चैनल पे बहुत सारा कंटेंट अपलोड करते हैं अपनी वाइफ के साथ। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इनके यूट्यूब चैनल पे पिछले एक महीने से, यानी Ramadan के बिल्कुल शुरू होने से पहले से अब तक एक भी वीडियो अपलोड नहीं हुआ है। इंस्टाग्राम पे बस एक शॉर्ट अपलोड हुआ है, वो भी उन्होंने अपनी वाइफ के साथ किया है। अदरवाइज उसके अलावा कोई और कंटेंट नहीं है और ना ही किसी तरीके की शॉपिंग दिखाई है, किसी तरीके का घूमना फिरना दिखाया है। उसका कारण यही है कि Ramadan के पाक दिनों में एक मुस्लिम को self discipline, self control, sacrifice और एम्पैथी, ये बातें अपने दिमाग में रखनी चाहिए और प्रमोट करनी चाहिए। यही नहीं, आगे बढ़ के चैरिटी करनी चाहिए। और आपको पता है कि Ramadan के रोज़ों का मतलब है कि एक इंसान के दिल में उनके लिए कंपैशन जागे, जो कि इस तरीके के दिनों से गुजरते हैं जहां उनके पास खाने के लिए पैसा नहीं है, यानी economically backward sections of our society. तो कहीं ना कहीं फास्टिंग का मतलब ड्यूरिंग Ramadan ये भी होता है कि जो लोग खाना अफोर्ड नहीं कर सकते या फिर कई बार दो मील्स भी अफोर्ड नहीं कर सकते, भूखे पेट सोते हैं, उनके लिए दिल में करुणा जग जाए, खुद भूखे रह के, और ये समझ आ जाए कि पेशेंस कितनी इंपॉर्टेंट है और किस तरीके से हमें कंपैशनेट होना चाहिए towards those who are not fortunate enough to afford three meals in a day. Last but not the least, मेरे मुस्लिम भाई बहनों ने कई बार कमेंट किया है कि दिखावा जो है वो भी इस्लाम में जायज़ नहीं है। अब मुझे नहीं पता हराम है कि नहीं है, पर जायज़ नहीं है ये मुझे पता है। तो अल्टीमेटली अगर चैरिटी भी करते हैं व्लॉगर्स या किसी का अच्छा या भला भी कर रहे हैं तो उसका व्लॉग बनाना जायज़ नहीं है या बनाना चाहिए नहीं। आ, कुछ वैसा ही कि नेकी कर और दरिया में डाल, तो थोड़ा बहुत दिखा सकते हैं, बट अल्टीमेटली इस टाइम पे व्लॉग्स बनाने ज़रूरी नहीं है और दिखावा करना तो बहुत ही गलत है, चाहे वो अपने नए घर का हो, चाहे वो अपने सूटों का हो, चाहे वो शॉपिंग का हो। शॉपिंग तो इनफैक्ट एक्सप्रेसली मैंने पढ़ा भी था कि एक्सप्रेसली मेंशन्ड है कि ये चीज़ें ना करनी है ज़्यादा और ना ही दिखानी है। और Madam का सिर्फ और सिर्फ कुकिंग पे हमेशा ध्यान रहता है, जैसे Ramadan is about cooking, but ऐसा कुछ भी नहीं है। Ramadan is ultimately about fasting, it is about ibadat, it is about patience, it is about peace and prosperity. खाना पीना शॉपिंग ऐसे नहीं होते हैं रोज़े, और अपने ही रिलीजन को ये गलत तरीके से पोर्ट्रे कर रहे हैं because इनका रिलीजन जो है वो ऐसा नहीं है। और हाँ, मुझे पता है कि कई लोग कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर लिखेंगे कि आप गिबा कर रही हो, गिबा यानी गॉसिप। वैसे even though I am a Hindu और मुझ पे इस्लाम एप्लीकेबल नहीं है। फिर भी एक चीज़ कहूँगी कि गिबा की डेफिनेशन पढ़ लीजिएगा, गिबा का मतलब पढ़ लीजिएगा, आपको समझ में आएगा that it is called back biting. किसी के पीठ पीछे उसकी बुराई करना गिबा है, और अगर ये सच ना हो, यानी झूठ फैलाया जा रहा है उसके पीठ पीछे, तो वो और भी बड़ा गुनाह है। तो क्लियरली अगर आप मुस्लिम हैं और समझते हैं कि गिबा है तो बिल्कुल भी नहीं, because मैं सामने ये बातें रख रही हूँ। जिन लोगों के लिए ये बातें हैं, जिन फिक्टिशियस कैरेक्टर्स के लिए बातें हैं, वो ये चीज़ें देख और सुन पा रहे होंगे, I am sure. और मेरा एम है कि जितना ये कल्चरली रॉन्ग रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं अपने ही धर्म का, जिसके नाम पे अक्सर ये उन लोगों को डराते हैं, अपने व्यूअर्स को जो इन्हें क्रिटिसाइज करते हैं, जिन्हें अक्सर ये कहते हैं कि गुनाह लगेगा या फिर तुम सब तले जाओगे, उन लोगों को मैं आईना दिखाना चाहती हूँ कि तुम दूसरों को इस्लाम सिखाने से पहले खुद अपना धर्म अच्छे से फॉलो करना सीखो पहले, और उसका सही मतलब समझो। क्योंकि जो सच्चे मुसलमान होते हैं वो मेरे कमेंट सेक्शन में मुझे अक्सर बताते हैं कि ये लोग जो भी कुछ कर रहे हैं, व्लॉगिंग कल्चर हो या फिर एक्सेसिव शॉपिंग हो या फिर दिखावा, ये सारा कुछ इस्लाम में बिल्कुल भी जायज़ नहीं है। तो अगर आप लोग अपने आप को पहले नहीं सुधारते हैं, मैं जो इन तीन व्लॉगर्स हैं उनकी बात कर रही हूँ, तो फिर आपका हक ही क्या बनता है कि आप अपने व्यूअर्स को कहे कि गुनाह लगेगा, शर्म करो। शर्म कौन करे और कौन नहीं, ये ऊपर वाला देखेगा। आप लोग बस अपने धर्म के सही मायने समझ के उसे सही तरीके से निभाइए अगर हो सके तो। और अब जिन लोगों को लगेगा कि ओहो आप तो हिंदू हो तो इतनी नॉलेज कहाँ से आई इस्लाम की, तो गूगल बाबा हम सब पे है, कृपया करके उनकी तरफ जाइएगा और आप भी ये सर्च कर लीजिएगा। हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो या आप किसी भी धर्म के हो, आपको पता लग जाएगा कि किसी और धर्म के बारे में जानने के लिए ज़्यादा मुशक्क़त, ज़्यादा एफर्ट नहीं लगती। और जब मेरे इतने सारे सब्सक्राइबर्स मुझे डेली बेसिस पे इन्फॉर्म करते हैं, shout out to all the subscribers out there जो कि मुझे एजुकेट करते हैं कि जो ये व्लॉगर्स अपने व्लॉगिंग कल्चर के थ्रू दिखा रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है इस्लाम में। और हाँ, ये स्टार की तरह चश्मे लगा के मोहम्मद अली रोड जाना भी कोई ज़रूरी नहीं है Ramadan के दिनों में, और ना ही दिल्ली में आके दिल्ली हाट में घूमना। बाकी मैं जितनी हिंदू हूँ मैं खुद जानती हूँ, और कितनी बार कितने सारे प्रीवियस पॉडकास्ट में जय श्री राम बोल चुकी हूँ, हनुमान जी की चालीसा के बारे में बोल चुकी हूँ, यहाँ तक कि शिव तांडव स्तोत्रम तक बोल चुकी हूँ। कोई मुस्लिम होगा उसे शिव तांडव स्तोत्रम बोलना नहीं आएगा। तो अगर आप लोग इतनी चीज़ों के बाद भी ये स्पेकुलेट करते रहेंगे कि मेरा धर्म क्या है और क्या नहीं, तो एक टाइम के बाद मैं यही कहूँगी कि अपने इन कमेंट्स को लेके बैठ जाइएगा। जो लोग मेरे अगेंस्ट कमेंट करके मुझे बोलते हैं कि तुम झूठ बोलती हो, तुम हिंदू हो, तुम मुस्लिम हो। पहली बात तो मुस्लिम होने में किसी और का धर्म होने में कोई बुराई नहीं है, बट मैं हिंदू हूँ भाई, जन्म की हिंदू हूँ, प्राउड हिंदू हूँ, मुँह पे बोलती हूँ हिंदू हूँ। और जो हेटर्स कहते हैं कि मैं झूठी हूँ, उनको कहूँगी अपने कमेंट्स का स्क्रीनशॉट लेके संभाल के रखिएगा। फ्यूचर में जब मेरी आइडेंटिटी रिवील होगी ना और ये निकलेगा कि मैं सच में हिंदू थी, उस दिन इन सब हेटर्स को मुंह तोड़ जवाब अपने आप मिल जाएगा। मुझे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी मेरे सब्सक्राइबर्स जानते हैं कि मैं कितनी सच्ची और कितनी नहीं। और मैं एक चीज़ ज़रूर जानती हूँ कि श्री कृष्ण के चरण कमलों पे चलते हुए बिल्कुल सत्य के मार्ग पे चल रही हूँ। और एक और बात कहूँगी, अगर मैं कभी क्लेम करती हूँ कि मुझे डीएम से कुछ आया है तो उसका स्क्रीनशॉट जैसे आज मैंने डाला है वो मैं डाल देती हूँ। और कुछ लोगों के बारे में अगर सौ बातें पता लगती हैं ना, मैं दस सामने करती हूँ। अभी भी मैंने कितना कुछ है जो अपने पास सिर्फ रखा हुआ है, आज तक आप लोगों के सामने नहीं लाई, बिकॉज मुझे भी पता है कि देखिए नुक्स हर किसी में होते हैं, पर अल्टीमेटली हमारा काम होना चाहिए कि जो वो पब्लिकली कर रहे हैं उस चीज़ को सुधारना। पर्सनल लाइफ में कई लोग बहुत कुछ करते हैं और इस वजह से उनकी लाइफ में घुस के हम बहुत चीज़ें बदलवा नहीं सकते। अगर अपने आप को नुकसान देने वाली कुछ चीज़ें वो करते हैं तो अल्टीमेटली वो उनको वक्त से अपने हेल्थ में दिखने लग जाएगी। बट ये नहीं कि मैं उन चीज़ों को उठा के उनके पीछे पड़ जाऊँ। और बस जो व्लॉगिंग कल्चर के थ्रू कुछ व्लॉगर्स फैलाते हैं, जैसे कि मेरे ये फिक्टिशियस तीन कैरेक्टर्स फैला रहे हैं, तो उस कहानी में भी ज़रूरी है ये समझाना उन्हें और दिखाना कि अपने ही धर्म को हम गलत तरीके से पोर्ट्रे कर रहे हैं, जो कि मिसलीडिंग है for a lot of people जो आपके सब्सक्राइबर्स हैं यंग जनरेशन के लिए। आप हिंदू धर्म को प्रमोट करो या इस्लाम को, जो भी धर्म को आप कर रहे हो सच्चे तरीके से कीजिए और एक धर्म की अच्छी बातों को हाईलाइट कीजिए। जैसे अगर मेरे हिंदू धर्म के बारे में किसी ने आ, मुझे डीएम किया था तो मैंने उनको अच्छे से बता दिया कि जो मेरा हिंदू धर्म है, जो सनातन धर्म है, उसके अंदर जो श्री कृष्ण के और श्री राम के टीचिंग्स हैं, वहाँ पे हिंसा की कोई जगह नहीं है। पर वक्त आने पे किसी को सही तरीके से सही आईना दिखाना, सही और गलत का फ़र्क दिखाना भी मेरा कर्तव्य है, जो जिसका मैं पालन कर रही हूँ। जिसको जो समझना है समझे, जिसको जो कहना है समझे। बस एक चीज़ मुझे पता है that I respect all religions and hence I am always following my religion with all my heart, which is yet again and for the one last time Hinduism. आज के लिए इतना ही। Do not forget to like, share and subscribe to Aaj Ki Chaye. Thank you so much for tuning in to Aaj Ki Chai podcast.